सो इससे पहले वाले क्लास में हमने यहाँ पर पावर विंडोज या फिर Masking यूज करके हमारे फुटेज के सर्टन पार्ट्स में एडिटिंग या फिर Color Grading करना सीख लिया है। और मैंने उस video में आपको बताया था कि जब हम यहाँ पर अपने सब्जेक्ट या फिर ऑब्जेक्ट के अराउंड मास्क क्रिएट करते हैं तो वहां पर हमारा मास्क उसी स्पेसिफिक फ्रेम में मौजूद होता है और जैसे ही हम वीडियो प्ले करते हैं तो हमारा मास्क गायब हो जाता है और हमारा वो जो स्पेशल एरिया था जहां पर हमने मास्क क्रिएट किया हुआ था वो वहां से हट जाता है। इसी चीज को हम यहाँ पर आज फिक्स करने वाले हैं और यहाँ पर एडवांस तरीके से हमारे मास्क को ट्रैक करने वाले हैं और हमारे मास्क या फिर पावर विंडोज को एनिमेट करते हुए हमारे पूरे वीडियो में अप्लाई करेंगे। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसे समझते हैं। सो इससे पहले वाले वीडियो में हमने यहाँ पर Masking या फिर विंडोज टैब यहाँ पर कवर कर लिया है, जिसे हमने यहाँ पर इन डेप्थ यहाँ पर कवर किया है। मैंने उस वीडियो में आपको सारे विंडोज के यहाँ पर टूल्स एंड Masking के जो भी यहाँ पर टिप्स एंड ट्रिक्स हैं वो सारे आपको बता दिए थे। एंड वहां पर हमने देखा था कि हम कैसे अपने विंडोज को यहाँ पर यूज करके अपने फुटेज के सर्टन एंड स्पेसिफिक पार्ट्स के यहाँ पर कलर्स और लाइटिंग को यहाँ पर एडजस्ट या फिर मैनिपुलेट करते हैं, ठीक है। बट यहाँ पर विंडोज या फिर Masking यूज करते वक्त एक केस आता है जो कि यहाँ पर बहुत ही चैलेंजिंग होता है एंड वो है इस तरह के फुटेज में Masking या फिर विंडोज यूज करना। You can see यहाँ पर मेरे पास एक फुटेज है जिसमें मैंने यहाँ पर एक यहाँ पर विंडोज क्रिएट किया था लाइक दिस। मैंने सिंपली इस लोगो को यहाँ पर सिलेक्ट किया था विंडोज यूज करके और मैंने यहाँ पर यूज किया था ये कर्व टूल, ठीक है। इस टूल को कैसे यूज करना है मैंने सारी चीजें आपको बताई हुई हैं, आप उस वीडियो को पहले देख सकते हो, उसके बाद यहाँ पर आप कंटिन्यू कर सकते हो। सो मैंने इस लोगो को यहाँ पर सिलेक्ट किया और यहाँ पर इसे आइसोलेट किया। बट यहाँ पर जब मैं इस तरह से वीडियो प्ले कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि ये लोगो यहाँ पर मूव कर रहा है, ये यहाँ पर जूम कर रहा है, रोटेट हो रहा है और यहाँ पर पैन भी कर रहा है, ठीक है। एंड हमारा मास्क या फिर विंडो यहाँ पर अब मिसप्लेस हो गया है। एंड अब अगर हम यहाँ पर कोई चेंज करेंगे लाइक दिस, ठीक है, इस तरह से, तो यहाँ पर हमारा विंडो स्टिल उसी जगह पे है और हमारा यहाँ पर फुटेज मूव हो रहा है, जो कि यहाँ पर इस तरह से Masking करना यूजलेस हो जाएगा। तो इसी चीज को यहाँ पर फिक्स करने के लिए हमारे पास है ये TRACKER विंडो, जहां पर हम अपने विंडोज को ट्रैक कर सकते हैं इन रियल टाइम एंड अपने विंडोज या फिर मास्क को ऑटोमेटिकली हम यहाँ पर मूव कर सकते हैं जहां पर भी हमारा फुटेज मूव करेगा या फिर पैन, जूम या रोटेट करेगा, ठीक है। तो इसके लिए हमें सिंपली उस जगह पे यहाँ पर मूव करना है जहां पर हमने इस मास्क को क्रिएट किया था, लाइक दिस। मैंने यहाँ पर इस फ्रेम में इस मास्क को क्रिएट किया था, इस विंडो को, जो कि कुछ इस तरह से है और यहाँ पर एक परफेक्ट मास्क यहाँ पर क्रिएटेड है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसे डिसेबल कर रहा हूँ, शिफ्ट प्लस एस, और अब मैं चाहता हूँ कि ये जो लोगो है वो यहाँ पर रियल टाइम मेरे मास्क के साथ यहाँ पर ट्रैक हो। तो इसके लिए सिंपली हमें अपने विंडोज के बगल वाले यहाँ पर टैब में स्विच करना है, जो कि है यहाँ पर Tracker डैश विंडो, ये हमारे विंडो का TRACKER है। ऑल्दो इसके अंदर हमारे पास दो और ऑप्शन है, जो कि यहाँ पर स्टेबलाइजर और इफेक्ट्स है, जो कि हम किसी और वीडियोस में यहाँ पर कवर करेंगे। हम यहाँ पर बेसिकली अपने विंडो TRACKER को यहाँ पर कवर करने वाले हैं। सो हमारा विंडो TRACKER यहाँ पर कुछ इस तरह से नजर आएगा। सबसे पहले यहाँ पर ऊपर में हमारे पास ये बटन्स हैं ट्रैक के। पहला हमारा है ट्रैक वन फ्रेम रिवर्स, इसके बाद track reverse, then stop tracking, उसके बाद ट्रैक फॉरवर्ड एंड रिवर्स, जिसे हम यहाँ पर यूज करके ऑटोमेटिकली हमारे फॉरवर्ड एंड रिवर्स सारे फ्रेम्स को यहाँ पर एक साथ ट्रैक कर सकते हैं एक ही क्लिप में, ठीक है। उसके बाद हमारा of course forward tracking and then track one frame forward button है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा फोर्थ बटन है ट्रैक रिवर्स एंड फॉरवर्ड, वो हमारा यहाँ पर न्यूली एडेड है हमारे कुछ लेटेस्ट वर्जन में, ठीक है। पहले यहाँ पर ये जो फीचर है वो यहाँ पर नहीं था, हमें यहाँ पर ट्रैक फॉरवर्ड एंड रिवर्स यहाँ पर करना पड़ता था मैनुअली, तब जाके हमारा ट्रैक यहाँ पर कंप्लीट होता था। बट यहाँ पर हमारा ट्रैक रिवर्स एंड फॉरवर्ड एक साथ यहाँ पर दिया गया है। हम यहाँ पर इसे क्लिक करके हमारे पूरे ट्रैक को या फिर विंडो को पूरे फ्रेम में यहाँ पर ट्रैक रिवर्स एंड फॉरवर्ड कर सकते हैं एक साथ। इसके बाद हमारे यहाँ पर ट्रांसफॉर्म ऑप्शन है, like pan, tilt, zoom, rotate and three D. So अगर हमारा फुटेज यहाँ पर पैन हो रहा है, रोटेट हो रहा है, जूम हो रहा है या फिर थ्री डी स्पेस में है, तो हमें यहाँ पर उसके हिसाब से यहाँ पर इसे टिक रखना पड़ेगा। आप चाहो तो यहाँ पर पूरे को ही यहाँ पर टिक रखोगे ताकि यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली रीड करे कि आपका यहाँ पर फुटेज में क्या हो रहा है। लाइक मेरे यहाँ पर फुटेज में इस तरह से ये रोटेट हो रहा है, पैन भी हो रहा है, जूम भी हो रहा है और यहाँ पर काइंड ऑफ ये यहाँ पर थ्री डी भी आप इसे बोल सकते हो। तो मैंने यहाँ पर इसे पूरे में ही यहाँ पर टिक रखा हुआ है बाय डिफॉल्ट, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पर एनिमेशन या फिर ट्रैक ऑप्शन है, लाइक क्लिप एंड फ्रेम। इन दोनों में डिफरेंस क्या है मैं आपको भी बताऊंगा, ठीक है। एंड इसके नीचे हमारे पास ये टाइमलाइन है, जैसा कि हमारे पास यहाँ पर होता है इस तरह का टाइमलाइन, उसी तरह हमारा यहाँ पर ये रियल टाइम यहाँ पर चलता हुआ रहता है टाइमलाइन, ठीक है। और इसके नीचे हमारे पास ये प्रॉपर्टीज है, जिसे हम यहाँ पर ट्रैक करेंगे तो यहाँ पर ये नजर आएगा। हमारा यहाँ पर ईच जो प्रॉपर्टी है उसके कलर यहाँ पर हमारे ट्रांसफॉर्म के कलर से यहाँ पर मैच कर रहे होंगे, आप यहाँ पर समझ सकते हो। लाइक यहाँ पर ये पैन का है, ये ब्लू वाला यहाँ पर टिल्ट का है, जूम एंड रोटेट, ठीक है, उसी तरह से। उसके बाद हमारे पास ये स्लाइडर है जो कि यहाँ पर जूमिंग के लिए है, आप यहाँ पर इसे यूज करके जूम कर सकते हो अपने फुटेज में, अपने Tracking टाइमलाइन में। तो इससे पहले कि हम यहाँ पर इसे ट्रैक करें, मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जब भी आप यहाँ पर कोई मूविंग फुटेज में कोई विंडो बना रहे हो, लाइक मैंने यहाँ पर इस फ्रेम में बनाया है, तो आपको यहाँ पर अपने फुटेज का बेस्ट फ्रेम यहाँ पर ढूंढना होगा, तब जाके आप यहाँ पर एक मास्क या फिर विंडो क्रिएट करोगे। लाइक मैंने यहाँ पर ये फुटेज रखा हुआ है, तो यहाँ पर अभी ये फर्स्ट फ्रेम में हमारा फुटेज यहाँ पर इस तरह से रोटेट है और बहुत दूर है हमारा लोगो यहाँ पर, बट मुझे इस लोगो को यहाँ पर एनिमेट करना था या फिर ट्रैक करना था। तो मैं अगर अभी इस फ्रेम में एक विंडो यहाँ पर क्रिएट करता तो यहाँ पर मुझे बहुत परेशानी होती, क्योंकि यहाँ पर ये जो लोगो है वो यहाँ पर बहुत छोटा लग रहा है और यहाँ पर सीधा नहीं है, ठीक है। तो हमारा जो विंडो TRACKER यहाँ पर है वो यहाँ पर ईजिली से यहाँ पर ट्रैक नहीं कर पाएगा। सो हमें यहाँ पर ऑलवेज ध्यान देना है कि हम अपने विंडो को उसी फ्रेम में यहाँ पर क्रिएट करें जिस जगह पर हमारा जो ट्रैक सब्जेक्ट है या फिर ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पर इस तरह से सीधा लगे और बहुत यहाँ पर बड़ा दिखे और यहाँ पर हम इसे ईजिली क्रिएट कर पाए हमारे masking को इस तरह से, ठीक है, जिस तरह से मैंने यहाँ पर इसे क्रिएट किया है। तो इसलिए आपको अपने फुटेज में इस तरह का यहाँ पर एक परफेक्ट फ्रेम यहाँ पर ढूंढना होगा। इन दिस केस मैंने यहाँ पर इस पोर्शन को यहाँ पर ढूंढा हुआ है अराउंड एक सेकेंड और नौ फ्रेम में, ठीक है, और मैंने यहाँ पर मास्क क्रिएट किया हुआ है। सो अब हम यहाँ पर फाइनली इसे ट्रैक करेंगे और ट्रैक करने के लिए सिंपली हमें यहाँ पर इस बटन को यहाँ पर क्लिक करना है, क्योंकि यहाँ पर ये automatically track forward and reverse कर देगा। हमें यहाँ पर manually track forward and then reverse यहाँ पर करने की जरूरत नहीं है, ये हमारा पूरे टाइमलाइन या फिर फ्रेम में ट्रैक रिवर्स एंड फॉरवर्ड कर देगा। तो मैं इसे यहाँ पर क्लिक करता हूँ और वेट, सो यहाँ पर ये पॉइंट क्रिएट कर रहा है, ये यहाँ पर पहले आगे गया, फिर अभी देखिए यहाँ पर पीछे आ रहा है, यानी कि ये ट्रैक रिवर्स कर रहा है यहाँ पर, ट्रैक फॉरवर्ड एंड रिवर्स, ठीक है। और लुक एट आवर टाइमलाइन, यहाँ पर हमारा जनरेट हो रहा है ट्रैक डिटेल्स या फिर डेटा। सो इसने यहाँ पर सक्सेसफुली हमारे लोगों को यहाँ पर ट्रैक कर दिया है, वो भी जस्ट वन क्लिक में, ठीक है। एंड यू कैन सी यही रीजंस है कि लोग यहाँ पर Premiere Pro and Final Cut Pro जैसे सॉफ्टवेयर से यहाँ पर स्विच कर रहे हैं और DaVinci Resolve के अंदर आ रहे हैं, क्योंकि हम लोगों को इस तरह का यहाँ पर पावरफुल टूल्स यहाँ पर दिया गया है जिससे हम अपने फुटेज के किसी भी एरिया को ट्रैक कर सकते हैं और उसमें स्पेसिफिक चेंजेस कर सकते हैं। Absolutely amazing and high class, right. तो हमने यहाँ पर इसे इस तरह से मास्क किया और यहाँ पर इसे इस तरह से ट्रैक किया एंड यू कैन सी यहाँ पर ये कितना परफेक्ट है। हमारा यहाँ पर फुटेज जूम हो रहा है, पैन हो रहा है, रोटेट भी हो रहा है, पर यहाँ पर ये ट्रैक कर रहा है एंड वो भी ऑटोमेटिकली और वो भी बिना किसी गलती के, ठीक है। तो यहाँ पर ये Tracker फीचर बहुत ज़्यादा पावरफुल है और अब हम चाहें तो यहाँ पर किसी भी फ्रेम में रहकर अपने इस मास्क में या फिर विंडो में कोई भी तरह का यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। लाइक यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर अपने सैचुरेशन को पूरा डाउन करूँगा और यहाँ पर इसे ब्लैक एंड वाइट करूँगा। एंड अगर मैं यहाँ पर अपने विंडोज़ को यहाँ पर ऑफ करूँ तो यू कैन सी हमने यहाँ पर सक्सेसफुली हमारे फुटेज के अंदर किसी स्पेसिफिक पार्ट को रियल टाइम में यहाँ पर ट्रैक एंड आइसोलेट कर दिया है, ठीक है। और यहाँ पर ये कितना परफेक्ट है आप यहाँ पर देख सकते हो, राइट। तो मैं यहाँ पर वापस से अपने विंडो को ऑन कर रहा हूँ, पावर विंडो, और यहाँ पर वापस से इसे सैचुरेशन डिफ़ॉल्ट कर रहा हूँ, ठीक है। सो यहाँ पर जब मैंने इसे ट्रैक किया तो मैंने यहाँ पर सारे ट्रांसफॉर्म जो यहाँ पर प्रॉपर्टीज थे उसको यहाँ पर ऑन किया था, यानी कि मैंने यहाँ पर DaVinci को बोला कि आप इसे ट्रैक करिए in the basis of pan, tilt, zoom, rotate and also three D. तो इसीलिए हमारे Tracker ने यहाँ पर इन सारे प्रॉपर्टीज को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर इसे ट्रैक किया। सो अगर मैं यहाँ पर इसे अंडू करूँ और मान लेते हैं वापस से इसी फ्रेम में आऊँ, वन सेकेंड एंड नाइन फ्रेम, जहाँ पर हमारा विंडो सही है, और यहाँ पर मान लेते हैं कि यहाँ पर ये जूम हो रहा है, ठीक है। तो लेट्स से कि मैं यहाँ पर केवल जूम को यहाँ पर ट्रैक करूंगा और सारा यहाँ पर ऑफ रहेगा, ठीक है। Again start tracking, reverse and forward.
तो यहाँ पर ये उसी तरह फॉरवर्ड एंड रिवर्स ट्रैक करेगा एंड यहाँ पर ये कुछ इस तरह का हमें ट्रैक कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो विंडो है हमारा ऑफ हो गया है, क्योंकि हमने इसे बोला था कि आप यहाँ पर सिर्फ जूम प्रॉपर्टी को यहाँ पर ध्यान में रखते हुए यहाँ पर इसे ट्रैक करो, बट यहाँ पर इस फुटेज में रोटेट भी है, पैन भी है और यहाँ पर ये टिल्ट भी हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ये Tracking अच्छा यहाँ पर नहीं हुआ है। तो फॉर नाउ या फिर शुरुआती समय के लिए मैं चाहता हूँ कि आप यहाँ पर सारे ऑप्शंस को यहाँ पर टिक रखो, ताकि यहाँ पर आपका जो भी Tracking है वो यहाँ पर परफेक्ट हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर वापस आ रहा हूँ और यहाँ पर अंडू कर रहा हूँ और यहाँ पर इसे वापस से ट्रैक कर रहा हूँ। एंड यू कैन सी यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा फास्ट है और ये तुरंत यहाँ पर ट्रैक कर देता है, ठीक है। एंड ऑल्सो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर ये इस तरह का यहाँ पर पॉइंट क्रिएट कर रहा है और ये पॉइंट यहाँ पर ट्रैक होते समय यहाँ पर नजर आते हैं। अभी यहाँ पर ये गायब है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अगर वो पॉइंट्स देखना है तो आप यहाँ पर इस इंटरैक्टिव मोड को यहाँ पर ऑन रखोगे और आपका यहाँ पर वो जो पॉइंट था वो यहाँ पर नजर आने लगेगा। तो आपका यहाँ पर ये पॉइंट नजर आ रहे हैं जो कि आपका कहलाता है TRACKER पॉइंट। और ये जब पॉइंट यहाँ पर बहुत सारे होते हैं वो यहाँ पर पॉइंट क्लाउड यहाँ पर कहलाते हैं। एंड यही वो पॉइंट है जो कि यहाँ पर आपके सरफेस में ऐड होते हैं और यहाँ पर हमारे TRACKER को बताते हैं कि यहाँ पर ये जो मास्क है वो यहाँ पर इस इस जगह से यहाँ पर मूव हो रहा है, रोटेट हो रहा है या फिर जूम हो रहा है, और उसी के बेसिस पे यहाँ पर हमारा TRACKER इसे ट्रैक करता है, ठीक है। सो इस तरह से हम यहाँ पर इस इंटरेक्टिव मोड को यहाँ पर ऑन ऑफ कर सकते हैं और हमारे पॉइंट क्लाउड को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास ये यहाँ पर डेटा कुछ क्रिएट हुआ है जो कि मैंने बताया था अभी, ये कलर वाइज यहाँ पर इन प्रॉपर्टीज़ के लिए है और यहाँ पर ये बता रहा है कि आपका यहाँ पर इस पैरामीटर से आपका यहाँ पर जो फुटेज या फिर मास्क है वो यहाँ पर रोटेट, टिल्ट एंड जूम वगैरह हो रहा है। एंड ऑल्सो आपको यहाँ पर ये यहाँ पर नजर आ रहा होगा, ये आपका सिंपली यहाँ पर मोशन है या फिर एनिमेशन है जो यहाँ पर क्रिएट हुआ है हमारे TRACKER के द्वारा, ठीक है। इसके बाद हमारे पास ये स्लाइडर्स है जिसे हम यहाँ पर बढ़ाएंगे तो यहाँ पर ये जूम होगा, ठीक है, हमारा टाइमलाइन। और यहाँ पर भी इस तरह से जूम कर सकते हैं। तो मैं इसे सिंपली यहाँ पर पूरा जूम आउट रखता हूँ और यहाँ पर थोड़ा सा मेरा जो वर्टिकल जूम है उसे मैं यहाँ पर थोड़ा सा इंक्रीज करता हूँ ताकि मेरा यहाँ पर दिखता है कि मेरा यहाँ पर जो पैन है उसका लाइन क्या है, उसका डेटा क्या है, या फिर टिल्ट या फिर जूम किसी का भी डेटा यहाँ पर नज़र आता है रियल टाइम में कि यहाँ पर ये किस तरह से एनिमेट हो रहा है हमारा TRACKER. तो सिंपली यहाँ पर ये टाइमलाइन है हमारे TRACKER का और यहाँ पर इन पैरामीटर्स के डेटा यहाँ पर क्रिएट होते हैं। तो मैं यहाँ पर इस इंटरैक्टिव मोड को ऑफ कर रहा हूँ ताकि हमारा यहाँ पर मास्क विजिबल हो जाए अच्छे से। और एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ जो कि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड वो है ये क्लिप एंड फ्रेम मोड। अभी हमने यहाँ पर अपने मास्क या फिर विंडो को एनिमेट किया तो हम यहाँ पर क्लिप मोड में थे। तो क्लिप मोड में क्या होता है कि आपका जो आपने यहाँ पर विंडो क्रिएट किया है वो यहाँ पर उसका जो मोशन है वो यहाँ पर एज इट इज रहता है। लाइक like, अगर मैं इसे समझाऊं तो ये इस तरह से है कि अगर मैंने यहाँ पर कोई विंडो ट्रैक किया इस तरह से, ठीक है, और यहाँ पर इस तरह से ये जो कार है वो यहाँ पर रोटेट जूम वगैरह हो रहा है, और तब भी यहाँ पर ये मास्क अपनी जगह पे ही है। और अगर मान लेते हैं किसी जगह पर जाकर मान लेते हैं कि हमारा मास्क यहाँ पर सही नहीं लग रहा है, मतलब ये मूव हो रहा है या फिर ये मास्क परफेक्ट नहीं है, तो हम यहाँ पर अपने मास्क को इस तरह से मूव कर सकते हैं। बट यहाँ पर ये रियल टाइम मूव नहीं होगा। आपको लगेगा कि यहाँ पर हम अपने फ्रेम बाय फ्रेम मास्क को यहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हैं। वो यहाँ पर क्लिप मोड में नहीं होगा, बल्कि यहाँ पर फ्रेम मोड में होगा। और क्लिप मोड में हमारा जो मास्क होगा वो यहाँ पर एज इट इज रहेगा, ठीक है। जिस तरह से यहाँ पर ये एनिमेट हो रहा है इस TRACKER का मोशन, उसी तरह से यहाँ पर ये रहेगा। लाइक मैंने इस लोगो को यहाँ पर ट्रैक किया है, पर अगर मैं इस मास्क को यहाँ पर इस तरह से ग्रैब करूँ और यहाँ पर इस जगह पे लाकर रखूँ, ठीक है, तब भी हमारा जो मास्क है वो यहाँ पर इसी तरह से यहाँ पर एनिमेट होगा एंड वो सरफेस यहाँ पर इंटैक्ट रहेगा। आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा कि मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर मास्क कहीं भी हम यहाँ पर मूव करें, हमारा मास्क यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला है। हमारा मास्क उसी तरह से है, हमारा मोशन उसी तरह से है और हमारा शेप भी उसी तरह से है, बस हमारा यहाँ पर जगह बदल गया है। अब हम यहाँ पर चाहें तो यहाँ पर कुछ भी चेंजेस हम यहाँ पर कर सकते हैं, लाइक दिस, ठीक है, जो कि अभी यहाँ पर यूजलेस दिख रहा है, पर यहाँ पर ये उतना यूजलेस नहीं है। हम यहाँ पर तब इसे यूज कर सकते हैं जब हमारा यहाँ पर सरफेस उतना यहाँ पर विजिबल ना रहे, ठीक है। तो हमने यहाँ पर इस लोगो को तब यहाँ पर सिलेक्ट किया और ट्रैक किया जब यहाँ पर ये पूरा विजिबल था। यू कैन सी यहाँ पर ये पूरा विजिबल है, तो हम यहाँ पर इसे ट्रैक कर पा रहे हैं। बट अगर मैं आपको बोलता कि इस लोगो को ना करो यहाँ पर ट्रैक, बल्कि यहाँ पर इस सरफेस को यहाँ पर ट्रैक करो, तो यहाँ पर क्या होता, हमारा मास्क यहाँ पर कुछ रैंडम सा यहाँ पर काम करने लगता, राइट। तो हमने यहाँ पर उस बेस्ट ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट किया और यहाँ पर इसे ट्रैक किया जो यहाँ पर विजिबल था, ठीक है। तो कभी-कभी किसी किसी केस में आपको उस चीज को ट्रैक करना पड़ सकता है जो कि यहाँ पर कुछ है ही नहीं, लाइक यहाँ पर ये सरफेस, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना पड़ेगा कि इस सरफेस को अगर हमें ट्रैक करना है तो ये सरफेस तो यहाँ पर ट्रैक होगा नहीं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये पूरा फ्लैट है, पर यहाँ पर इसके बगल में ये चीज है वो यहाँ पर ट्रैक हो सकता है इजीली। तो क्यों ना हम यहाँ पर इसको ट्रैक करें और जो भी इफेक्ट होगा हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे इस तरह से मूव करके। यू कैन सी यहाँ पर ये कितना सही काम कर रहा है और हमारा यहाँ पर मास्क मूव होगा उसी तरह से जैसे कि हमने यहाँ पर किया था, ठीक है। It's absolutely like a magic, right. तो हम यहाँ पर चाहें तो कुछ भी, लाइक uh, अगर मैं Color Page की बात ना करूं तो यहाँ पर मैं इस सरफेस को ट्रैक करूंगा और यहाँ पर कुछ भी टेक्स्ट या फिर थ्री डी टेक्स्ट यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। तो यहाँ पर कुछ इस तरह से हमारा क्लिप मोड यहाँ पर काम में आता है। मैं यहाँ पर अंडू कर रहा हूँ और अब हम आते हैं हमारे फ्रेम मोड में, जो कि आप यहाँ पर सोच रहे थे कि अगर हमारा मास्क यहाँ पर अच्छे से ट्रैक नहीं हुआ है तो फ्रेम बाय फ्रेम हम उसे यहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हैं। तो वो चीज़ हम यहाँ पर इस फ्रेम मोड में आके कर सकते हैं, जो कि अब मैं यहाँ पर सिलेक्ट करूंगा इसे और यहाँ पर अगर मैं आगे जाके मूव करूँ और मुझे लगे, अगर मान लेते हैं अगर मुझे लगे कि मेरा जो मास्क है यहाँ पर थोड़ा सा हिल जा रहा है, लाइक दिस प्लेस, ठीक है, तो मैं ऑफ कोर्स अपने फ्रेम अपने टाइमलाइन में रख के जहाँ पर ये एनिमेट मूव हो जा रहा है वहाँ पर मैं रह के इस तरह से अपने मास्क के पॉइंट को इस तरह से सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर जो चाहूँ मैं मॉडिफिकेशन कर सकता हूँ इस तरह से, ठीक है। And as soon as we do that हमारा यहाँ पर एक की फ्रेम ऐड हो जाएगा। यू कैन सी पहले हमारा की फ्रेम ऐड नहीं हो रहा था, हमारा केवल मास्क मूव हो रहा था, वो एनिमेट नहीं हो रहा था, हम उसका एनिमेशन वही रख रहे थे, बस हम उसका प्लेस चेंज कर रहे थे। बट यहाँ पर क्या हो रहा है, प्लेस भी चेंज हो रहा है और हमारा मास्क भी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर चेंज हो रहा है, ठीक है। तो हमने इसे यहाँ पर एनिमेट किया, तो अब मान लेते हैं इसे प्ले करते हैं हम इस जगह से, तो यू कैन सी हमारा यहाँ पर मास्क जो है वो यहाँ पर इस जगह से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर थोड़ा सा इधर जा रहा है, ठीक है। तो क्यों ना हम यहाँ पर फर्स्ट फ्रेम में रह के थोड़ा सा इसे मॉडिफाई कर ले इस तरह से। नाउ अब यहाँ पर ये सही जा रहा है। उसके बाद कभी भी आपको यहाँ पर टाइमलाइन में लगे कि आपका मास्क यहाँ पर हिल डुल रहा है, परफेक्ट नहीं है, तो आप यहाँ पर रहिए एंड अपने मास्क को यहाँ पर सिलेक्ट करिए और यहाँ पर इसे इस तरह से चेंज करिए एंड आपका यहाँ पर की फ्रेम ऐड होता रहेगा। मैंने बताया हुआ आपको की frames window edit tab में भी और फ्यूजन टैब में भी। आपको यहाँ पर एनिमेशन और की फ्रेमिंग यहाँ पर समझ में आना चाहिए अभी तक, क्योंकि मैंने उसे ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो में कवर कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा मास्क अब यहाँ पर हमारे टाइमलाइन में रियल टाइम में एनिमेट होगा हमारे मॉडिफिकेशन के साथ साथ। जस्ट लाइक मैंने अभी यहाँ पर मान लेते हैं कि यहाँ पर मैं आया अपने टाइमलाइन के और यहाँ पर मैं इस तरह से अपने मास्क को कर दिया, तो यहाँ पर ये एनिमेट होगा। तो यहाँ पर ये इस तरह से चल रहा है एंड चलते चलते यहाँ पर ये एनिमेट हो रहा है, यू कैन सी. तो आप यहाँ पर ये सब चीज़ें कर सकते हो। और यहाँ पर ये इस जगह पर यहाँ पर गया क्योंकि हमने यहाँ पर इसे सेट किया था, बट यहाँ पर इस की फ्रेम में हमने यहाँ पर इसे इस जगह पर रखा था। तो यहाँ पर ये क्या होगा, अब यहाँ पर ये इस जगह से वापस भी आ जाएगा इस तरह से, ठीक है। तो आप यहाँ पर इस तरह से अपने मास्क के या फिर विंडो के Tracking को एनिमेट करना रियल टाइम में या फिर मॉडिफाई करना, वो सब आप यहाँ पर इस फ्रेम मोड में आकर कर सकते हो। एंड आपका यहाँ पर जब भी आप इसे करोगे मॉडिफाई, आपका यहाँ पर इस तरह से की फ्रेम ऐड होगा और यहाँ पर वो एनिमेट होगा इस तरह से, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसे अंडू कर रहा हूँ, ओके, और मैं वापस से अपने फ्रेम में आ रहा हूँ, one second and nine frames, और अगेन मैं यहाँ पर इसे ट्रैक कर रहा हूँ क्योंकि बहुत फास्ट है ये, ठीक है। तो मैं इसे कभी भी कर सकता हूँ, बस हमें थोड़ा सा रुकना है यहाँ पर। और हमारा एक लास्ट चीज़ यहाँ पर बचा हुआ है हमारे Tracking विंडो में, एंड वो है हमारा ये ऑप्शन। अभी हम यहाँ पर क्लाउड TRACKER में हैं। क्लाउड आपको याद आ रहा होगा, जब मैंने यहाँ पर ये ऑन किया था तो यहाँ पर हमारा जो पॉइंट्स था उसे मैंने क्या बोला था, पॉइंट क्लाउड। तो हम यहाँ पर अभी क्लाउड TRACKER में हैं और एक क्लाउड TRACKER हमारा सिंपली अपने हिसाब से यहाँ पर इन TRACKER पॉइंट्स को ऐड करता है, उनका यहाँ पर एक क्लाउड बनाता है हमारे विंडोज़ के अंदर और इस तरह से ऑटोमेटिक सब कुछ ऑटोमेटिक करता है। बट यहाँ पर अगर हम पॉइंट TRACKER में आए इस तरह से, तो हमें यहाँ पर अब वो क्लाउड नज़र नहीं आएंगे। अगर मैं इसे रीसेट करूँ और वापस से उस फ्रेम में आऊँ, ठीक है, अब मैं यहाँ पर इसे एनिमेट करूँ तो यहाँ पर ये एनिमेट नहीं हो रहा है, क्योंकि हम यहाँ पर अब फुल्ली पॉइंट TRACKER यानी कि मैनुअल मोड में है। ये पॉइंट TRACKER हमारा एक तरह से मैनुअल Tracking है। Tracking यहाँ पर ऑटोमेटिकली होगा, बट हमारा यहाँ पर जो ट्रैक पॉइंट है वो हमें यहाँ पर मैनुअली लगाना पड़ेगा। तो उसके लिए हमें यहाँ पर ये बटन दिए गए हैं, ये डिलीट है, डिलीट ट्रैक, और ये ऐड ट्रैक पॉइंट। तो कभी-कभी क्या होता है, जब हम यहाँ पर किसी स्पेसिफिक चीज़ को ट्रैक कर रहे होते हैं तो यहाँ पर हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो अपने हिसाब से यहाँ पर ट्रैक पॉइंट्स ऐड कर देता है और उस वजह से हमारा जो मास्क है कभी-कभी यहाँ पर हिल जाता है, जो कि हम चाहते हैं कि कभी-कभी ऐसा ना हो, ठीक है। और हमें अच्छे तरीके से यहाँ पर आइडिया होता है कि हमें यहाँ पर किस किस पॉइंट में TRACKER पॉइंट ऐड करना है और उसे एनिमेट करना है। वो तब होता है जब आप इंटरमीडिएट लेवल या फिर थोड़ा प्रो लेवल वाले बन जाते हो। उस समय यहाँ पर आप चाहते हो कि आप अपने हिसाब से यहाँ पर TRACKER पॉइंट ऐड करो ताकि यहाँ पर आपका सॉफ्टवेयर ज़्यादा पॉइंट्स ऐड ना करे, स्लो ना हो और बेमतलब का यहाँ पर Tracking पॉइंट यहाँ पर क्रिएट ना हो, ठीक है। तो उस केस में आप यहाँ पर यूज़ करते हो पॉइंट TRACKER या फिर मैनुअल पॉइंट TRACKER. तो इस तरह से ये यूज़ होता है। आपको यहाँ पर सिंपली अपना विंडोज़ क्रिएट करना है ऑफकोर्स, और यहाँ पर जूम इन करना है एंड यहाँ पर इस पॉइंट TRACKER को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर ये इस तरह से एक आपका TRACKER पॉइंट ऐड करेगा। सो लेट्स से मुझे यहाँ पर पता है कि मेरा जो ट्रैक पॉइंट है वो इस विंडो के अंदर ही होगा, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर हमारा TRACKER इस पॉइंट को ट्रैक करे ताकि हमारा यहाँ पर मास्क ना हिले। अगेन हम यहाँ पर एक ट्रैक पॉइंट ऐड करेंगे तो हमारा यहाँ पर एक और ट्रैक पॉइंट आ गया। हम यहाँ पर इसे रखेंगे जस्ट लाइक दिस, एक और, और यहाँ पर ऐड करते हुए जाएंगे, ठीक है। जो कि यहाँ पर मैंने बताया मैनुअली हमें ऐड करना पड़ेगा ट्रैक पॉइंट। और यहाँ पर कुछ ये पॉइंट भी मूव करेगा हमारा मास्क का, और यहाँ पर ये पॉइंट मान लेते हैं ताकि ये हिले ना ज़्यादा। यहाँ पर जितना चाहो आप यहाँ पर ट्रैक पॉइंट ऐड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर मान लेते हैं कुछ यहाँ पर ट्रैक पॉइंट्स ऐड किए, जो कि यहाँ पर कुछ कॉर्नर्स में किए, क्योंकि मुझे पता है कि ये जो मास्क है वो यहाँ पर कॉर्नर से हिल सकता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से कॉर्नर में ऐड किए, फिर यहाँ पर कुछ एज में ऐड किए, ठीक है, इस तरह से। और मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से क्लाउड क्रिएट किया पॉइंट्स का। और अब मैं अगर इसे ट्रैक करूँ अपने सारे प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पर ऑन करके, लेट्स ट्रैक, सो यहाँ पर ये ट्रैक होगा अब, एंड आपका पॉइंट यहाँ पर नजर आ रहा है आपको, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पर ये मैनुअल Tracking है तो यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत यहाँ पर गलती नज़र आ सकता है, जो कि आपको ऑफकोर्स अभी यहाँ पर ऑलरेडी नज़र आ रहा है, ठीक है। तो आपका यहाँ पर इसने इस तरह से आपका मास्क एनिमेट किया है जो कि यहाँ पर परफेक्ट नहीं है, वी नो, क्योंकि मैंने यहाँ पर क्या किया था, इस पॉइंट को ट्रैक किया, इस पॉइंट को ट्रैक किया, पर मैंने यहाँ पर इस पॉइंट को ट्रैक नहीं किया, तो यहाँ पर ये ऑफ जा रहा है। तो इसीलिए मैंने कहा कि ये जो मेथड है पॉइंट TRACKER का, वो यहाँ पर ऑफ कोर्स पूरा ऑटोमेटिक और परफेक्ट नहीं है। हमें यहाँ पर अभी के लिए, जब तक हम यहाँ पर पूरी तरह से TRACKER एंड ट्रैक पॉइंट्स को यहाँ पर समझ नहीं लेते, हमें यहाँ पर अभी के लिए ऑलवेज क्लाउड TRACKER में रहना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर ये ऑटोमेटिक करता है एंड ये हमें यहाँ पर एक परफेक्ट रिजल्ट देता है। तो मैं इसे अगेन यहाँ पर ट्रैक कर लेता हूँ। हमारा यहाँ पर वापस एक पॉइंट क्लाउड्स यहाँ पर नज़र आएंगे एंड यू कैन सी यहाँ पर कितने सारे इसने क्लाउड पॉइंट क्रिएट किए हैं। मैं इसे यहाँ पर फिर से ट्रैक कर रहा हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पर एक लास्ट चीज़ बताना है जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने अभी बताया था आपको कि इस क्लाउड TRACKER में कभी-कभी क्या होता है कि हमारे पास अननेसेसरी बहुत ज़्यादा यहाँ पर पॉइंट्स ऐड हो जाते हैं जो कि हमारे कंप्यूटर को स्लो करते हैं, और यहाँ पर कुछ अननेसेसरी पॉइंट ट्रैक ऐड होने के कारण हमारा यहाँ पर मास्क हिल डुल जाता है, ठीक है। तो उसी चीज़ को यहाँ पर बाईपास करने के लिए हमारे पास यहाँ पर दो तीन ऑप्शन है जिसे हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। एंड पहला हमारा है इंसर्ट, उसके बाद हमारा है सेट पॉइंट एंड उसके बाद हमारा है डिलीट। एंड ये हमारा यहाँ पर क्लाउड TRACKER में मिलता है ये सब टूल्स, ठीक है। तो लेट्स से कि इतना सारा मेरा यहाँ पर पॉइंट क्रिएट हुआ है और मान लेते हैं अभी के लिए कि मेरा यहाँ पर विंडो हिल गया और यहाँ पर अच्छी तरीके से ट्रैक नहीं हुआ। वो क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर पॉइंट्स थे जो यहाँ पर यूजलेस थे, ठीक है। लाइक यहाँ पर ये पॉइंट का कोई ज़रूरत नहीं मुझे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर चाहूँ तो यहाँ पर इस इंसर्ट में क्लिक करूँगा और यहाँ पर एक बॉक्स क्रिएट करूँगा इस तरह से। ये बॉक्स क्रिएट हो गया। अब मुझे ये पॉइंट नहीं चाहिए तो मैं यहाँ पर इस डिलीट बटन से इसे मैं डिलीट करूँगा, ठीक है। कोई फर्क नहीं पड़ा, वही मास्क। एंड अब आप यहाँ पर इसे प्ले करोगे तो आपका यहाँ पर मास्क वैसा ही है, ठीक है। बस यहाँ पर ये उस फ्रेम में जहाँ पर ये मास्क डिस्टर्ब कर रहा होगा अगर हमारा ये पॉइंट ट्रैकर्स, उस फ्रेम में हम यहाँ पर इसे रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरह से अगर हम यहाँ पर इसे क्लिक करें इस फ्रेम में और यहाँ पर इस जगह पर बॉक्स ड्रैग करें और यहाँ पर डिलीट करें तो यहाँ पर ये इस फ्रेम में यानी कि 59 फ्रेम्स में यानी कि अराउंड एक सेकेंड वाले टाइम में यहाँ पर हमारा ये पॉइंट नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ये डिस्टर्ब कर रहा था हमारे इस TRACKER को और यहाँ पर ये कुछ बिना इंपॉर्टेंट के यहाँ पर ट्रैकिंग कर रहा था, ठीक है। इसलिए हमने यहाँ पर इसे रिमूव कर दिया। उसी तरह से अगर हम चाहते हैं कि हमारा यहाँ पर कोई पॉइंट ऐड नहीं है, लाइक हमने यहाँ पर इसे ट्रैक किया तो हमारे यहाँ पर इस जगह पर कोई पॉइंट ऐड नहीं है और इसी की वजह से हमारा यहाँ पर मास्क हिल डुल रहा है, तो हम यहाँ पर ऑफकोर्स और पॉइंट्स यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, लाइक दिस। हम यहाँ पर इसे क्लिक करेंगे सेट पॉइंट को, बॉक्स ड्रैग करेंगे और यहाँ पर इंसर्ट, ठीक है, again box drag and insert. तो पहले यहाँ पर हमें सिंपली अपने मास्क के अंदर ये सेट पॉइंट क्लिक करना पड़ेगा, फिर यहाँ पर ड्रैग करना है इस तरह से। उसके बाद हम यहाँ पर इंसर्ट या फिर डिलीट कर सकते हैं हम चाहे तो, ठीक है, सेट पॉइंट, ड्रैग, डिलीट या फिर इंसर्ट। ओके, तो ये रहा हमारे DaVinci Resolve के Color Page के अंदर tracking windows. So guys that is it for the video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करें। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Until then it's peace out.